आईपिल के 13 सीजन का 22 वा मैच मुंबबा इंडियन्स और राजसान रोयल्स के बीच आज अबुधावी में खेला जाएगा दोनों डिमों के बीच पिछले 2 सीजन में 4 मैच खेले गए जिसमें हर बार राजसान रोयल्स ने मुंबा इंडियन्स को हराया इस सीजन में राजसान ने अब तक चार में से दो मैच जीते और दो हारे मुंबई ने पांच में से तीन मैच जीते और दो में शिकस जेली है राजसान ने सीजन में अपने दोनों मुकाबले शाजा में ही जीते है ये मैच अब से ठीक 30 मीट बाद शुरू होने जा रहा है तो आईए जानते है इस मैच के बारे में अहम जानकारिया विदर रिपोर्ट कैसा रहेगा मौसम अबुधावी के शेख जायद इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेले जाने वाले इस मुकाबले में मौसम बिलकुल साफ रहेगा हाला कि खिराडियो को यहां भी बीजन गर्मी का सामना करना पड़ेगा इसके साथ ही यहां शबनम की भी अहम भूमिका होगी और टॉस जितने वाली टीम पहले गेंद बाजी का फैसला कर सकती है पिछ रिपोर्ट दुबई इंटर्नेशनल क्रिकेट स्टेडियम की तुलना में अबुधावी का शेक जायत इंटर्नेशनल क्रिकेट स्टेडियम बिलकुल अलग है हाला कि साइस के हिसाब से यह ग्राउन भी काफी बड़ा है लेकिन यहाँ दुबई की तरह तेज गेंद बाजों को मदद नहीं मिलेगी हाला कि दुबई की तरह यहाँ भी टॉस जीतने वाली टीम पहले बल्ले बाजी का फैसला कर सकती है क्योंकि दूसरी पारी में पिछ के स्लो होने की पूरी संभावना है हमारा मैच प्रेडिक्शन मीटर कहता है कि इस मैच में राजसान राज को जीत मिलेगी हाला कि मैच के क्लोज रहने की पूरी संभावना है इस कबर के बारे में अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में लिकर बताए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले साथ ही आई पील 2020 से जुड़ी हर ख़बर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर ले ऐसे ही आईपल 2020 से जड़ी हर एक अब्डेट ख़बर के लिए चैनल के साथ बने रही है क्योंकि आपको यहाँ पर मिलेगा आईपल 2020 के हर एक मैश में टेम का प्लेंग 11 मैश की हाइलाइट्स और ऐसे हो भी कई जानकार्या मिलेंगी तो इसलिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे चैनल के साथ लगातार बने रही है धन्यवाद